पावर एम्प्लॉयज और इंजीनियर्स कोऑर्डिनेशन कमेटी की ये आज प्रेस वार्ता, जो 28 तारीख को पावर एम्प्लॉयज और इंजीनियर्स के द्वारा मास कैजुअल लीव का जो प्रोटेस्ट किया जा रहा है, उसके कंटेक्स्ट में हमारी ये बातचीत आप सबसे हो रही है। जिस तरीके से आप जानते हैं, ये मास प्रोटेस्ट लीव जो 28 तारीख के लिए जिसका नोटिस सरकार को दिया गया था, उसमें हमने लगातार ये मांग की थी कि जो एग्रीमेंट में लिस्टेड पॉइंट्स हैं, दिसंबर में जो एग्रीमेंट हुआ था सरकार के साथ, उसमें जो लिस्टेड पॉइंट्स हैं, मैं बार बार दोहराना चाहता हूं क्योंकि एग्रीमेंट में कई सारे पॉइंट्स थे, गेस्टेड कैडर के भी थे, नॉन गेस्टेड कैडर भी थे, लाइनमैन के भी थे, चाहे वो डेली वेजर के भी क्यों न थे। अखिल जी, लगातार जो हमारे छोटे छोटे मुद्दे उसमें लिस्टेड थे, उन पे जो डेवलपमेंट, उन पे जो पेशरफ्त होनी चाहिए थी, वो उस लेवल की अभी तक नहीं हुई है। उस पे जो प्रोग्रेस थी वो उस लेवल की नहीं हुई थी। इसके अगेंस्ट रोष प्रकट करते हुए 28 तारीख की जो है मास कैजुअल लीव को प्रपोज किया गया था, क्योंकि लगातार हमारे जो लोग हैं इस टाइम पे फील कर रहे थे कि गवर्नमेंट को रिजेंटमेंट भी शो करना बहुत जरूरी है कि जो हमारे एग्रीमेंटेड इश्यूज थे, जो इतनी बड़ी स्ट्राइक के बाद एग्रीमेंटेड इश्यूज थे, उन पे काम नहीं। इसी दौरान मैं ये बताना चाहता हूं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी पीडीडी ने इसका संज्ञान लिया है मास कैजुअल लीव का, और उन्होंने स्पेशली जो है हमसे ये लगातार बात की और कल भी उन्होंने बात की है इस कंटेक्स्ट में हमसे, और उन्होंने ये चीज कही है कि हम इसको पॉजिटिवली कंसिडर कर रहे हैं, जो आपने जेन्युइन इश्यूज उठाए हैं इनके साथ हैं हम, इन सारे इश्यूज को हम एड्रेस करेंगे और जो इमीडिएटली जो हमने लिस्टेड आउट इश्यूज इस मास कैजुअल लीव के प्रेजेंट किए थे, उन्होंने कहा है कई सारे इश्यूज जो हैं 31 से पहले भी रिजॉल्व हो जाएंगे और कई सारे इश्यूज जो हैं within the next few days वो भी रिजॉल्व हो जाएंगे। क्योंकि प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब नए इस डिपार्टमेंट में ज्वाइन किए हैं और उनको एक महीना ऑलमोस्ट होने को है, और उनकी पॉजिटिविटी और उनके पॉजिटिव एटीट्यूड को देखते हुए और हमारी पूरी गाइडेंस काउंसिल jammu और कश्मीर का ये इकट्ठा फैसला है कि फिलहाल के तौर पे ये जो 28 तारीख का मास कैजुअल लीव का प्रोटेस्ट, जिसमें कि 800 इंजीनियर्स और स्टाफ ने सभी, चाहे वो हर एक डिस्ट्रिक्ट थे, सबने लीव्स को अप्लाई किया था, सबने लीव्स हमें फॉरवर्ड भी की थी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब को भी लिखी थी, उसको 31 से पहले भी रिजॉल्व हो जाएंगे और कई सारे इश्यूज जो हैं within the next few days वो भी रिजॉल्व हो जाएंगे। क्योंकि प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब नए इस डिपार्टमेंट में ज्वाइन किए हैं और उनको एक महीना ऑलमोस्ट होने को है, और उनकी पॉजिटिविटी और उनके पॉजिटिव एटीट्यूड को देखते हुए और हमारी पूरी गाइडेंस काउंसिल jammu और कश्मीर का ये इकट्ठा फैसला है कि फिलहाल के तौर पे ये जो 28 तारीख का मास कैजुअल लीव का प्रोटेस्ट, जिसमें कि 800 इंजीनियर्स और स्टाफ ने सभी, चाहे वो हर एक डिस्ट्रिक्ट थे, सबने लीव्स को अप्लाई किया था, सबने लीव्स हमें फॉरवर्ड भी की थी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब को भी लिखी थी, उसको फिलहाल के तौर पे डेफर किया जाता है और पॉजिटिव नोट पे उनके वर्ड और एश्योरेंस को हम सिर मथे मार लेके हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जो उन्होंने हमसे वादा किया है कि within the shortest possible time जो कन्फ्रंटेशन को भी अवॉइड करके लोगों को किसी तरह की प्रॉब्लम्स ना आए, इसको मद्देनजर रखते हुए हम इस चीज को फिलहाल के तौर पे डेफर करते हैं और सरकार को फिर एक मौका देना चाहते हैं कि वो जो ये जेन्युइन डिमांड्स हैं, चाहे कोई भी इंसान जो है स्ट्राइक प्रोग्राम या मास कैजुअल लीव या किसी भी तरीके से एजिटेट नहीं करना चाहता है, जस्ट इसलिए क्योंकि हमारे कैडर्स जो हैं डीमोटिवेट होते हैं और उनको भी एक जवाबदारी फील होती है कि हम भी किसी से जो है जिस तरीके से ब्यूरोक्रेटिक सर्कल्स में हर एक ग्रेड, हर एक जो है प्रमोशन ब्यूरोक्रेसी में मिलती है, इंजीनियर्स को भी मिलनी चाहिए, हमारे स्टाफ को भी मिलनी चाहिए। टेक्निकल स्टाफ जो 25 साल से प्रमोशन का वेट कर रहा है, टेक्नीशियन थर्ड कैडर, हमारा लाइनमैन को कभी जिंदगी में प्रमोशन नहीं मिलती, हमारा डेली वेजर 24 साल से जो है डेली वेजर है अभी भी, हमारे नीड बेस को जिसको कि सैलरी के लिए एक साल से वेट कर रहे हैं, जो पेंडिंग वेजेस है। देखिए, हमसे ये एग्री किया गया था कि इनकी पेंडिंग वेजेस रिलीज की जाएंगी, तो अगर पेंडिंग वेजेस रिलीज नहीं होंगी ये तो एजिटेट करेंगे ही। आज की डेट में पावर एम्प्लॉइज कोऑर्डिनेशन कमेटी एक ऐसा मीडियम है जिसपे सभी लोग जो है यूनाइटेड है, क्योंकि हम सभी लोगों के कॉज को लेके गवर्नमेंट के पास बार बार जाते हैं। एक टाइम ऐसा आ जाता है 5-6 महीने 8-10 महीने के बाद जब ये चीजें रिजॉल्व नहीं होती हैं तो एक क्राइसिस की सिचुएशन बन जाती है। Leadership will be as good as its cadres. अगर हमारी कैडर्स डीमोटिवेटेड रहेंगे और कोई भी परेशानी रहेगी उनको, तो हमें उनके साथ बार बार एक साथ होकर खड़े होने पड़ता है। और आज भी जो मैं यही अपील करूंगा सरकार से कि जो भी उन्होंने एग्रीमेंट के वादे किए थे उनको आज फिर से रिवाइज और रिव्यू कर लें। Every point is very important. मेरा जो सबसे ज्यादा ग्राउंड पे काम करने वाला, चाहे वो डेली वेजर और नीड बेस्ड है, उसका भी काम इतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि एक चीफ इंजीनियर की प्रमोशन हो सकती है मेरे लिए, जितना ही मेरे लिए रेगुलराइजेशन के मैटर्स होते हैं, जितना ही मेरे लिए बाकी इतना कर्मठ स्टाफ है, उन सभी के इश्यूज को साथ लेते हुए हम आज तक चलते रहे हैं, आगे भी चलते रहेंगे। हमारी जो JKPEECC की यूनिटी है इसको मैं सलाम करता हूं और jammu कश्मीर के तमाम पावर एम्प्लॉयज इंजीनियर्स का शुक्रिया अदा करता हूं जिस तरीके से वो हमारे साथ खड़े होते हैं हर बारी हर दिन। और आज भी मैं उनसे एश्योर करता हूं कि हम सरकार को अगर कुछ मोहलत दे रहे हैं वो इसीलिए दे रहे हैं क्योंकि ultimately at the end of the day we are also consumers, और हम ये चाहते हैं कि किसी को बिना परेशानी किए हुए सभी मुद्दे भी हल हों और टाइम बाउंड तरीके से। हमने गवर्नमेंट को ये कहा है कि एटलीस्ट जो है हम आपको नेक्स्ट 15-20 डेज जो है वो देते हैं कि आप अपना रिव्यू कर लीजिए, डिस्कस कर लीजिए, जो भी इश्यूज हैं उनको समझ के, क्योंकि कैडर बहुत बड़े हैं। मैं ये कहूंगा एक छोटी सी डिमांड, देखो एग्रीमेंट में ऑलमोस्ट 8-10 कैडर्स के इश्यूज थे, तो सभी कैडर्स के अगर एक एक इशू जो है 15-20 दिन में रिजॉल्व होते हैं तो पॉजिटिविटी आती है। हम यहाँ पर सोल्यूशन की तरफ बढ़ना चाहते हैं। कन्फ्रंटेशन में जाने के बाद भी हम कोई ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि ओवरनाइट कोई चीज हो जाए, लेकिन कन्फ्रंटेशन की बात करने अब इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है जब सुनवाई नहीं होती। तो मैं चीफ सेक्रेटरी साहब से बार बार ये अपील करूंगा कि जो भी उनके पास फाइल्स आए काइंडली उनको थ्रू करें। जो रिजेंटमेंट बार बार पीडीडी के एम्प्लॉइज को, इंजीनियर्स को फेस करनी पड़ती है कि जब भी हमारी फाइल जीएडी और चीफ सेक्रेटरी साहब के वहां पे जाती है तो उसमें प्रोसीजरल डिलेज होते हैं और उनकी वजह से काफी नुकसान होता है। तो मैं लगातार आप लोगों को कहना चाहते हैं कि डेफिनेटली हम इसको रिव्यू करेंगे।
15 से 15 से।
We will issue a fresh our press note once that period is over, और उसके बाद हम एक अपनी स्ट्रेटजी फिर से बताएंगे। लेकिन आज की डेट में मुझे लगता है going on a positive note, हमें जो है गवर्नमेंट को ये जो लिस्टेड आउट इश्यूज है लगातार जो है, मैं निटिग्रिटीज में नहीं जाऊंगा, मैं यही चाहूंगा कि हमारे लिए पूरा पीडीडी जो एक यूनिट है, मेरे लिए फैमिली की तरह है, और हर एक कैडर के इश्यूज जो हैं को लेके हम ये प्रोग्राम में आगे बढ़े थे, और हर एक कैडर के मसले को आज भी मैं दोहरा के इन चीजों को मैं साथ लेके मैं पॉजिटिव नोट पे इसको कहूंगा कि फिलहाल हम इसको डेफर कर रहे हैं ताकि गवर्नमेंट जो है हमारी यूनिटी का भी रिस्पेक्ट करे, हमारे कैडर्स का भी रिस्पेक्ट करे और उनके भी जो कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस करते हुए आगे बढ़े।